नमस्कार, जय हिंद। All Exam Guide Guru का यूट्यूब चैनल आप सभी देख रहे हैं। आज के प्रैक्टिस सेट में हम आपके लिए मिक्स क्वेश्चन लेकर आएंगे। इसमें आपको हिस्ट्री भी मिलेगी, पॉलिटी भी मिलेगी, कंप्यूटर साइंस, ज्योग्राफी, हर टॉपिक के क्वेश्चन मिलेंगे। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। करते हैं इस वीडियो को बिना देर के स्टार्ट। पहला क्वेश्चन देखिए, इसमें क्या पूछा गया है। तो इसमें पूछा गया है आपसे कि किसके शासनकाल में सबसे अधिक मंगोल के आक्रमण हुए थे? मंगोलों के आक्रमण सबसे अधिक किसके शासनकाल में हुए थे? तो यहां पर आपका राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न के लिए option number B, Alauddin Khilji के समय सबसे ज्यादा मंगोलों के आक्रमण हुए थे। ऑप्शन नंबर यहां पर बी प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, एक व्यक्ति राष्ट्रपति पद के लिए अधिकतम कितनी बार निर्वाचित हो सकता है? तो एक व्यक्ति राष्ट्रपति पद के लिए इसकी कोई भी सीमा नहीं है, जितनी बार चाहे उतनी बार खड़ा हो सकता है, राष्ट्रपति पद के लिए निर्वाचित हो सकता है। ऑप्शन नंबर यहां पर डी राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न के लिए। क्लोरल का आईयूपीएसी नाम क्या है? तो क्लोरल का आईयूपीएसी नाम है आपका trichloroethanal. Option number D trichloroethanal प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद अनुच्छेद राज्यपाल की क्षमादान शक्ति से संबंधित है? <clears throat> तो आपका अनुच्छेद 161 ये राज्यपाल की जो है क्षमादान शक्ति से संबंधित अनुच्छेद है। ऑप्शन नंबर ए यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। इलाहाबाद स्तंभ अभिलेख जिसको प्रयाग प्रशस्ति कहा जाता है, निम्नलिखित में से किस एक से संबंधित है? तो प्रयाग प्रशस्ति ये समुद्रगुप्त से संबंधित है। ऑप्शन नंबर यहां पर डी समुद्रगुप्त प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। एसआई सिस्टम में तापमान की इकाई क्या है? तो एसआई सिस्टम में तापमान की इकाई होती है आपकी केल्विन। ऑप्शन नंबर यहां पर ए केल्विन, ये तापमान की इकाई है एसआई सिस्टम में। जब रक्त तप्त लोहे के ऊपर भाप गुजारी जाती है तो कौन सी गैस निकलती है? तो रक्त तप्त लोहा मतलब बिल्कुल लाल, बिल्कुल लोहा, उस पर यदि आप भाप गुजारेंगे तो राइट आंसर हो जाएगा हाइड्रोजन गैस निकलेगी। Option number C hydrogen gas right answer हो जाएगा प्रश्न के लिए। Integrated circuit chip IC chip पर किसकी परत होती है? तो आईसी चिप जो होता है इस पर सिलिकॉन की परत होती है। ऑप्शन नंबर ए सिलिकॉन की परत प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों कल मैंने आपको ऑफर के बारे में बताया था, यहाँ पर कई लोगों को कंफ्यूजन हो गई है। ये पीडीएफ है, ई बुक मतलब होता है ऑनलाइन पीडीएफ। तो आपको निन्यानवे रुपए में दस हजार एमसीक्यू मिलेंगे, पीडीएफ मिलेगी इसकी, आप चाहें तो परचेस कर सकते हैं। शुरुआत के एक हज़ार बच्चों के लिए सिर्फ निन्यानवे रुपए में रहेगी, दस हज़ार एमसीक्यू रहेंगे। कॉन्टैक्ट नंबर आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा, मैं नीचे भी आपको शो कर दूंगा, वीडियो के बाद आप जाके चाहें तो परचेस कर सकते हैं। पीडीएफ रहेगी, आप व्हाट्सअप करिए तो आपको <clears throat> स्क्रीनशॉट भेज देंगे कैसे क्वेश्चन है, ठीक है। व्हाट्सअप कर देना आप इसी नंबर पर, तो आपको स्क्रीनशॉट भी भेज दिए जाएंगे। चलिए बढ़ते हैं आगे अगले क्वेश्चन पर। उसमें आपसे क्या पूछा गया देखिए, तो अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है पर्यावरण का अध्ययन जीव विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत किया जाता है? तो पर्यावरण का जो अध्ययन जीव विज्ञान की शाखा के अंतर्गत किया जाता है उसका नाम है पारिस्थितिकी। ऑप्शन नंबर यहां पर सी, पारिस्थितिकी के अंतर्गत जीव विज्ञान का अध्ययन किया जाता है। मोहम्मद गौरी विजित प्रदेशों की देखभाल के लिए निम्नलिखित में से किस विश्वसनीय जनरल को छोड़कर गया था? तो मोहम्मद गौरी जो था ये कुतुबुद्दीन ऐबक को छोड़कर गया था। ऑप्शन नंबर यहां पर सी कुतुबुद्दीन ऐबक प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। क्लोरोफॉर्म का आईयूपीएसी नाम क्या है? तो क्लोरोफॉर्म का नाम होता है ट्राइक्लोरोमीथेन। ऑप्शन नंबर यहां पर ए ट्राइक्लोरोमीथेन प्रश्न के लिए राइट आंसर है। राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार के लिए अधिकतम आयु कितनी होनी चाहिए? तो राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार के लिए अधिकतम आयु अभी आपको बताया कोई भी सीमा नहीं है, ये क्वेश्चन रिपीट हो चुका है। ऑप्शन नंबर डी कोई भी सीमा नहीं है। अगला क्वेश्चन देखिए, भारतीय संविधान के निम्न में से किस अनुच्छेद में देवनागरी लिपि में लिखी हिंदी को संघ की आधिकारिक भाषा के रूप में अपनाया गया है? तो हिंदी को संघ की आधिकारिक भाषा ये जो जिक्र किया गया है अनुच्छेद 343 एक में किया गया है कि जो हिंदी है वो संघ की आधिकारिक भाषा रहेगी, अपनाया गया है। सभी गैर शून्य वेक्टर मतलब सदिश को क्या कहा जाता है? तो सभी सदिश जो रहते हैं प्रॉपर वेक्टर या उपर्युक्त वेक्टर कहा जाता है। सदिश को उपर्युक्त वेक्टर या इंग्लिश में प्रॉपर वेक्टर्स कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, इतिहासकार वी ए स्मिथ ने किसकी विजयों से प्रभावित होकर उसे भारत का नेपोलियन कहा था? तो वी ए स्मिथ ने समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन की संज्ञा दी थी। ऑप्शन नंबर यहां पर डी राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न के लिए। शीतकाल में हैंडपंप का पानी गर्म होता है, ऐसा क्यों? तो शीतकाल में हैंडपंप का पानी गर्म होता है, इसके पीछे का रीजन है कि पृथ्वी के भीतर का तापमान वायुमंडल के तापमान से अधिक होता है। ऑप्शन नंबर यहां पर भी पृथ्वी के भीतर का तापमान वायुमंडल के तापमान से अधिक होता है, ऑप्शन नंबर बी। निम्नलिखित धातुओं में से कौन सी धातु नमक के तनु अम्ल हाइड्रोक्लोरिक एसिड की क्रिया से हाइड्रोजन गैस नहीं देती है? तो हाइड्रोजन गैस नहीं देगी इनमें से कौन सी धातु? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सीयू। ये आपको हाइड्रोजन गैस नहीं देगी। कमेंट करके बताइए सीयू का फुल फॉर्म, एल का, एफ ई का और जेड एन का, इन सब का फुल फॉर्म कमेंट करो जरा। केमिस्ट्री का क्वेश्चन है, इन सब के फुल फॉर्म भी पूछे जा सकते हैं, बिल्कुल ईजी है। एल्यूमिनियम ए का मैंने बता दिया, बी सी डी तीनों का कमेंट करके बता दीजिए जल्दी जल्दी। इंटीग्रेटेड सर्किट चिप का विकास किसके द्वारा किया गया? तो इसका विकास जे एस किल्वी, नाम याद रखना J S Kilby, option number C right answer है। फाइकोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? तो फाइकोलॉजी के तहत आपका शैवाल का अध्ययन किया जाता है। ऑप्शन नंबर ए शैवाल प्रश्न के लिए राइट आंसर है। रजिया सुल्तान किसकी बेटी थी? तो रजिया सुल्तान ये इल्तुतमिश की बेटी थी। ऑप्शन नंबर ए इल्तुतमिश की बेटी रजिया सुल्तान राइट आंसर हो जाएगा। आईयूपीएसी प्रणाली के अनुसार C2H5 OH का नाम क्या है? ऑप्शन नंबर बी एथेनॉल प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, इसमें आपसे पूछा गया है कि भारत के राष्ट्रपति निर्वाचित होने के पात्र बनने के लिए किसी व्यक्ति की आयु कितनी होनी चाहिए? कम से कम कितने साल का होना चाहिए यदि आप राष्ट्रपति का चुनाव लड़ना चाहते हैं तो कम से कम आपकी आयु होनी चाहिए पैंतीस वर्ष। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी, पैंतीस वर्ष वाला व्यक्ति राष्ट्रपति बन सकता है। ऑप्शन नंबर डी। भारत के संविधान का अनुच्छेद 21 ए डैश का अधिकार प्रदान करता है। तो जो अनुच्छेद 21 ए है ये शिक्षा का अधिकार प्रदान करता है। ऑप्शन नंबर डी शिक्षा का अधिकार प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। निम्न में से कौन सी संरक्षी बल की विशेषता है? संरक्षी बल की विशेषता, तो राइट आंसर हो जाएगा जो संरक्षी बल होता है इसके द्वारा किया गया कार्य पूरी तरीके से पुनः प्राप्त करने योग्य होता है, पुनः प्राप्त करने योग्य होता है दोबारा, तो ऐसे बल को संरक्षी बल कहा जाता है। ऑप्शन नंबर डी यहां पर राइट आंसर है। विशेषता है ये संरक्षी बल की। कौन सा कथन इनमें से सही है? यहां पर दो कथन दिए गए हैं आपको। तो चंद्रगुप्त प्रथम की पत्नी कुमार देवी लिच्छवी राजकुमारी थी। ये मैंने आपको कल स्पेशल एक हिस्ट्री का वीडियो बना था जिसमें केवल हिस्ट्री के क्वेश्चन थे, सिर्फ हिस्ट्री के, वो भी गुप्त साम्राज्य के। कल आप लोगों में से कई लोगों ने देखा भी होगा हिस्ट्री का वीडियो। किस किस ने देखा कमेंट करके बताना हिस्ट्री का वो वीडियो। तो केवल ए सही है यहाँ पर, चंद्रगुप्त प्रथम की पत्नी कुमार देवी लिच्छवी राजकुमारी थी। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर है। वा, वाष्प इंजन में उबलते हुए जल का तापमान किस कारण से उच्च हो सकता है? तो उबलते हुए जल का तापमान उच्च हो सकता है बॉयलर के अंदर यदि प्रेशर बढ़ा दो, उच्च दाब हो, हाई प्रेशर हो। ऑप्शन नंबर सी यहां पर प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। ट्राइट्रियम किसका समस्थानिक है? तो ट्राइट्रियम ये हाइड्रोजन का समस्थानिक है। ऑप्शन नंबर यहां पर भी हाइड्रोजन प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। कंप्यूटर हार्डवेयर जो आंकड़ों की बहुत अधिक मात्रा को भंडार में रख सकता है क्या कहलाता है? तो ऐसे कंप्यूटर हार्डवेयर को चिप कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी चिप प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। वह विज्ञान जिसका संबंध जीवधारियों के अध्ययन से होता है उसको क्या कहा जाता है? तो जीवधारियों के <clears throat> जीवधारियों के अध्ययन से संबंधित विज्ञान को जीव विज्ञान कहा जाता है। ऑप्शन नंबर डी जीव विज्ञान प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस खिलजी शासक ने दिल्ली के राज सिंहासन पर बैठने के लिए अपने ससुर की हत्या कर दी थी? तो दिल्ली के राज सिंहासन पर बैठने के लिए ससुर की हत्या <clears throat> अलाउद्दीन खिलजी ने कर दी थी। ऑप्शन नंबर यहां पर डी अलाउद्दीन खिलजी प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। एसिटिलीन का आईयूपीएसी नाम क्या है? तो एसिटिलीन का आईयूपीएसी नाम है ethyne. Option number B ethyne प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। भारत के राष्ट्रपति के लिए आवश्यक योग्यता नहीं है, इनमें से कौन सी? तो भारत के राष्ट्रपति के लिए वह भारत का नागरिक हो बिल्कुल जरूरी है, 35 वर्ष से अधिक आयु हो बिल्कुल जरूरी है, उसमें लोकसभा के सदस्य के लिए निर्धारित सभी योग्यताएं हो यह भी सही है, वह किसी संसद का सदस्य हो। ऑप्शन नंबर डी गलत हो जाएगा। जरूरी नहीं कि वह किसी संसद का सदस्य हो। ऑप्शन नंबर डी यहां पर जो है गलत आंसर है। बाकी तीनों योग्यताएं राष्ट्रपति की योग्यताएं होती हैं। निम्नलिखित में से कौन भारत के उपराष्ट्रपति थे? भारत के उपराष्ट्रपति थे। तो यहां पर आपको कुछ नाम दिए गए हैं, उसमें से doctor Sarvepalli Radhakrishnan ji, option number B, ये भारत के उपराष्ट्रपति थे। ऑप्शन नंबर बी यहां पर प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। एक फ्यूज निम्न से किससे विद्युत परिपथ की सुरक्षा करता है? तो फ्यूज जो लगाते हैं ना, फ्यूज, वो ओवरलोडिंग, जिसको हिंदी में बोलेंगे अतिभारण, इससे विद्युत प्रति परिपथ की रक्षा करता है। ऑप्शन नंबर डी, ओवरलोडिंग से रक्षा करता है फ्यूज। चंद्रगुप्त प्रथम ने कौन सी उपाधि धारण की थी? तो चंद्रगुप्त प्रथम के द्वारा महाराजाधिराज की उपाधि धारण की गई थी। ऑप्शन नंबर यहां पर बी, महाराजाधिराज राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, जब कुछ पानी का लगातार मंथन किया जाता है तब उसका ताप बढ़ जाता है, इस क्रिया में क्या होता है बताइए। पानी को आप फेंटेंगे या घुमाएंगे, मंथन करेंगे तो उसका तापमान बढ़ जाता है, ऐसा क्यों होता है? थोड़ा सा, ऐसा नहीं कि बिल्कुल उबलने लगे। तो इसका जो रीजन होता है वो है आपका यांत्रिक जो ऊर्जा रहती है उसका रूपांतरण ऊष्मीय ऊर्जा में हो जाता है, इसलिए थोड़ा सा ताप बढ़ जाता है। ऑप्शन नंबर यहां पर सी राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न के लिए। जब कुछ पानी का लगातार मंथन किया जाता है, ये हो गया। निम्नलिखित में से कौन हाइड्रोजन का समस्थानिक नहीं है? हाइड्रोजन का समस्थानिक नहीं है पूछा गया है। तो देखिए प्रोट्रियम, ड्यूटीरियम, ट्राइट्रियम ये है, इट्रियम ऑप्शन नंबर डी, ये हाइड्रोजन का समस्थानिक नहीं है, इट्रियम हाइड्रोजन का समस्थानिक नहीं है। कंप्यूटर का सबसे महत्वपूर्ण भाग क्या है? तो कंप्यूटर का सबसे महत्वपूर्ण भाग आपका सीपीयू होता है। ऑप्शन नंबर ए सीपीयू प्रश्न के लिए राइट आंसर है। चिकित्सा शास्त्र के विद्यार्थियों को किसकी शपथ दिलाई जाती है? तो चिकित्सा शास्त्र के जो विद्यार्थी होते हैं उनको हिप्पोक्रेटस की शपथ दिलाई जाती है, हिप्पोक्रेट्स भी बोलते हैं या हिप्पोक्रेटस। ऑप्शन नंबर यहां पर डी प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। तराइन की पहली लड़ाई ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में निम्नलिखित में से किसके बीच में हुई, किन के बीच में हुई? तो तराइन की जो पहली लड़ाई हुई थी ये मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच में हुई थी। ऑप्शन नंबर यहां पर बी सही आंसर हो जाएगा। तराइन की पहली लड़ाई मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान प्रश्न के लिए राइट आंसर है। इथिलीन का आईयूपीएसी नाम क्या है? तो इथिलीन का आईयूपीएसी नाम इथीन है। ऑप्शन नंबर यहां पर ए इथीन प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। भारतीय सशस्त्र सेनाओं का सर्वोच्च कमांडर कौन होता है? तो भारतीय सशस्त्र सेनाओं का सर्वोच्च कमांडर ये होता है आपका राष्ट्रपति। ऑप्शन नंबर ए राष्ट्रपति प्रश्न के लिए राइट आंसर है। अंतर संसदीय संघ आईपीयू के राष्ट्रीय समूह और भारत में राष्ट्रमंडल संसदीय संघ है। भारत में क्या है? राष्ट्रमंडल संसदीय संघ, सीपीए बोलते हैं इसको।
तो ये स्थापित की गई थी उन्नीस सौ उनचास में। आपको बताना कि आईपीजी मतलब भारतीय संसदीय समूह का पदेन अध्यक्ष इनमें से कौन होता है इन सभी का? तो भारतीय इन सभी का जो है पदेन अध्यक्ष होता है, राइट आंसर हो जाएगा आपका लोकसभा अध्यक्ष, ऑप्शन नंबर बी लोकसभा अध्यक्ष प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, पारसेक डैश की इकाई है, तो जो पारसेक है ये आपकी लंबाई की इकाई है, ऑप्शन नंबर ए लंबाई की इकाई है पारसेक। गुप्त संवत की स्थापना किसके, किसने की? तो गुप्त संवत की जो स्थापना हुई थी ये चंद्रगुप्त प्रथम के द्वारा हुई थी, ऑप्शन नंबर यहां पर ए चंद्रगुप्त प्रथम राइट आंसर हो जाएगा। जब कभी कार्य ऊष्मा में बदलता है या ऊष्मा कार्य में बदलती है तो किए गए कार्य व उत्पन्न ऊष्मा का अनुपात एक स्थिरांक होता है, फिक्स होता है, स्थिरांक मतलब कांस्टेंट होता है, जिसे क्या कहा जाता है यांत्रिक तुल्यांक। तो आपको बताना है कि यांत्रिक तुल्यांक का मान क्या होता है। तो यांत्रिक तुल्यांक, तुल्यांक का मान जो होता है आपका option number A B C तीनों सही है। चार हजार एक सौ छियासी जूल प्रति किलो कैलोरी। अब किलो कैलोरी को कैलोरी बदलोगे तो 4.186 हो जाएगा और इसको अर्ग कैलो, प्रति कैलोरी में बदलोगे तो 4.186, 10 के ऊपर 7 की घात हो जाएगी। यहाँ पर 10 के ऊपर 7 की घात, टाइपिंग मिस्टेक है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। उपरोक्त सभी। निम्नलिखित में से कौन हाइड्रोजन का समस्थानिक नहीं है? तो हाइड्रोजन का समस्थानिक आपका राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न के लिए। प्रोटियम, ड्यूट्रियम और ट्राइटियम है, ओजोन नहीं है, ओजोन हाइड्रोजन का समस्थानिक नहीं है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी राइट आंसर है। वह हार्डवेयर डिवाइस कौन सी है जिसे आमतौर पर कंप्यूटर का ब्रेन कहा जाता है? तो कंप्यूटर का ब्रेन कहा जाता है सीपीयू को। ऑप्शन नंबर यहां पर सी, सीपीयू प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर है। हिस्टोरिया एनिमालियम पुस्तक के लेखक कौन है? तो इस पुस्तक के लेखक राइट आंसर हो जाएगा अरस्तु हैं। ऑप्शन नंबर ए अरस्तु प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद का निर्माण किसके द्वारा किया गया था? कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद जो है ये कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा इसका निर्माण कराया गया था। Option number A Qutubuddin Aibak Quwwat ul Islam मस्जिद से संबंधित हैं। कार्बनिक यौगिक सी एच थ्री ओ एच का आई यू पी ए सी पद्धति में नाम क्या है? तो सी एच थ्री ओ एच इसको बोला जाता है मेथेनॉल। ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए मेथेनॉल प्रश्न के लिए राइट आंसर है। निम्नलिखित में से कौन भारत के उपराष्ट्रपति कभी नहीं बने? कभी नहीं बने थे उपराष्ट्रपति। तो नीचे के तीनों बने हैं, वीवी गिरी जी भी बने हैं, बी डी जत्ती और जाकिर हुसैन। गुल, गुल, गुलजारी लाल नंदा ये कभी भी उपराष्ट्रपति नहीं रहे हैं। ऑप्शन नंबर ए यहां पर राइट आंसर है। भारत का राष्ट्रपति होता है तो भारत का जो राष्ट्रपति होता है भारत का संवैधानिक अध्यक्ष होता है। ऑप्शन नंबर बी भारत का संवैधानिक अध्यक्ष प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। एक बाह्य अभिकरण मतलब एजेंसी है जिसे किसी निकाय पर प्रयुक्त करने से निकाय की स्थिर अवस्था या समान चाल में परिवर्तन हो जाता है। क्या चीज है? तो यदि आप बाहर से बल का यूज करेंगे तो किसी भी निकाय में परिवर्तन हो जाएगा, स्थिर अवस्था जो है उस या फिर समान चाल में परिवर्तन हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी बल राइट आंसर है।
इनमें से कौन सा कथन सत्य है? गुप्त शासक कुषाणों के सामंत थे और गुप्त वंश का आरंभिक राज्य यूपी और बिहार था। कल मैंने कराया था आपको, एक और दो दोनों सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। गुप्त सामंत गुप्त शासक कुषाण के सामंत थे और आरंभिक में यूपी बिहार पर इनका राज था। किस वैज्ञानिक ने सर्वप्रथम बर्फ के दो टुकड़ों को आपस में घिसकर पिघला दिया? तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर इस प्रश्न के लिए डेवी ने बर्फ के दो टुकड़े लिए उनको आपस में घिसकर पिघला दिया। ऑप्शन नंबर सी डेवी प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। हाइड्रोजन के समस्थानिकों की संख्या कितनी है? तो हाइड्रोजन के समस्थानिक हैं तीन, ऑप्शन नंबर बी हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक है प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। कंप्यूटर का नियंत्रक भाग कहलाता है, तो कंप्यूटर का नियंत्रक भाग सीपीयू कहलाता है। ऑप्शन नंबर सी सीपीयू को कंप्यूटर का नियंत्रक भाग कहा जाता है। हिस्टोरिया प्लांटेरम पुस्तक के लेखक कौन है? तो हिस्टोरिया प्लांटेरम ये पुस्तक लिखी थी थियोफ्रेस्टस ने, ऑप्शन नंबर बी थियोफ्रेस्टस ने हिस्टोरिया प्लांटेरम पुस्तक लिखी थी। ऑप्शन नंबर यहां पर भी प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से वह दिल्ली का सुल्तान कौन था जिसकी मृत्यु चौगान या पोलो खेलते हुए हुई थी? तो चौगान या पोलो खेलते हुए कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु हुई थी। Option number A Qutubuddin Aibak की मृत्यु चौगान या पोलो खेलते समय हुई थी। दिल्ली सल्तनत का सुल्तान था, दिल्ली का सुल्तान। एनिलीन के शुद्धिकरण के लिए किस विधि का प्रयोग किया जाता है? तो एनिलीन का शुद्धिकरण के लिए भाप स्रावण विधि का प्रयोग किया जाता है। यहां पर ऑप्शन नंबर ए भाप स्रावण विधि प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। भारतीय संविधान का निम्न में से कौन सा अनुच्छेद एक जीएसटी परिसर की स्थापना से संबंधित है? तो जीएसटी परिसर की स्थापना से संबंधित है अनुच्छेद 279 ए, ऑप्शन नंबर सी। अनुच्छेद 279 ए के तहत जीएसटी परिसर की स्थापना की गई। भारतीय संविधान के अनुसार देश की तीनों सेनाओं का अध्यक्ष सुप्रीम कमांडर कौन होता है? तो सुप्रीम कमांडर होता है आपका राष्ट्रपति, ऑप्शन नंबर ए। तीनों सेनाओं का अध्यक्ष सुप्रीम कमांडर राष्ट्रपति होता है। निम्नलिखित में से किसने सबसे पहले यह निष्कर्ष निकाला कि निर्वात में सभी वस्तुएं समान त्वरण मतलब जी के साथ गिरती हैं और एक ही समय पर जमीन में पहुंचती हैं? यह निष्कर्षण सबसे पहले जो निकालने वाले थे, राइट आंसर हो जाएगा वो थे आपके Galileo Galilei, option number A. Galileo Galilei ने यह निकाला कि निर्वात मतलब वैक्यूम में, वैक्यूम में जो वस्तुएं, सभी वस्तुएं हैं वहां पर जी के साथ गिरती है, एक समान त्वरण के साथ गिरती हैं और एक ही समय पर जमीन पर पहुंचेगी, कोई भी वस्तु हो, कोई भी वस्तु हो, ऑप्शन नंबर ए। किसके शासनकाल के दौरान अजंता की गुफाएं निर्मित की गई? तो अजंता की गुफाएं बनाई गई थी गुप्त शासनकाल के समय, ऑप्शन नंबर ए, गुप्त के समय अजंता की गुफाओं का निर्माण किया गया था। ऊष्मा या हीट एक प्रकार की ऊर्जा है जिसे कार्य में बदला जा सकता है। इसका प्रत्यक्ष प्रमाण सबसे पहले किसने दिया था? तो हीट को कार्य में बदला जा सकता है सबसे पहले रमफोर्ड ने बताया था। ऑप्शन नंबर बी रमफोर्ड प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर है।
वह तत्व जिसका परमाणु क्रमांक तथा परमाणु भार दोनों एक समान होते हैं, कौन सा है? तो परमाणु क्रमांक और परमाणु भार दोनों एक समान होते हैं, hydrogen, option number A, hydrogen प्रश्न के लिए राइट आंसर है। कंप्यूटर के संचालन में प्रयुक्त प्रोग्राम, नियम तथा कंप्यूटर क्रियाओं से संबंधित अन्य लिखित या चिप में दर्ज सामग्री को क्या कहा जाता है? तो इन सामग्रियों को कहा जाता है आपका software. Option number A, program जो प्रयुक्त होता है, नियम सबको software, option number A software right answer हो जाएगा। बॉटनी शब्द की उत्पत्ति किस भाषा के शब्द से हुई है? तो बॉटनी की उत्पत्ति हुई है ग्रीक शब्द से। ऑप्शन नंबर यहां पर डी, ग्रीक शब्द से बॉटनी की उत्पत्ति हुई है, प्रश्न राइट आंसर हो जाएगा। आगरा नगर की स्थापना किसके द्वारा की गई? तो आगरा नगर की स्थापना सिकंदर लोधी के द्वारा की गई। Option number D Sikandar Lodhi प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। कपूर को किस विधि द्वारा शुद्ध किया जा सकता है या किया जाता है? तो कपूर को शुद्ध करने के लिए ऊर्ध्वपातन विधि का यूज होता है। ऑप्शन नंबर ए ऊर्ध्वपातन विधि प्रश्न के लिए राइट आंसर है। भारत के संविधान के निम्न में से कौन से अनुच्छेद में राष्ट्रपति के अध्यादेशों को घोषित करने की शक्ति निहित है? तो राष्ट्रपति के अध्यादेशों को घोषित करने की शक्ति अनुच्छेद 123 में निहित है। ऑप्शन नंबर ए अनुच्छेद 123 प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। भारतीय संविधान के अनुसार संघ की कार्यपालिका शक्तियां किसमें निहित हैं? तो संघ की कार्यपालिका शक्तियां ये राष्ट्रपति में निहित हैं। ऑप्शन नंबर यहां पर भी राष्ट्रपति प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। बल की दिशा में विस्थापन के साथ बल के गुणन द्वारा क्या निरूपित किया जाता है? तो बल की दिशा में जो विस्थापन होता है बल के गुणन के द्वारा निरूपित किया जाता है कार्य को। ऑप्शन नंबर बी कार्य होता है जब आप दिशा में बल लगाएं और बल आपका जो है कोई सामग्री अपने स्थान से सरके। गुप्त काल में किस धातु के सर्वाधिक सिक्के जारी हुए थे? तो गुप्त काल के समय सोने के सर्वाधिक सिक्के जारी हुए थे। ऑप्शन नंबर ए सोने के सिक्के राइट आंसर है। जब किसी वस्तु को ठंडा किया जाता है तब उसके अणुओं पर क्या प्रभाव पड़ेगा? वस्तु को ठंडा करने पर अणुओं की जो चाल है वो घट जाएगी। ऑप्शन नंबर बी अणुओं की चाल घट जाएगी प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। वह तत्व जो अम्लों का आवश्यक तात्विक घटक है कौन सा है? तो अम्लों का आवश्यक तात्विक घटक है आपका hydrogen. Option number B hydrogen अम्लों का आवश्यक तात्विक घटक है। कंप्यूटर की भौतिक बनावट क्या कहलाती है? तो कंप्यूटर की जो भौतिक बनावट होती है बाहर से जिसको आप छू सकते हो उसको हार्डवेयर कहा जाता है। Option number B hardware right answer हो जाएगा। चिकित्सा शास्त्र का जनक किसे कहा जाता है? तो चिकित्सा शास्त्र के जनक के नाम से जाने जाते हैं आपके हिप्पोक्रेट्स। ऑप्शन नंबर यहां पर सी हिप्पोक्रेट्स चिकित्सा शास्त्र के जनक कहे जाते हैं, राइट आंसर हो जाएगा। <clears throat> Delhi सल्तनत की दरबारी भाषा क्या थी? तो दिल्ली सल्तनत की दरबारी भाषा थी आपकी फारसी। ऑप्शन नंबर बी फारसी बोली जाती थी दिल्ली सल्तनत में। निम्नलिखित में से कौन सा तत्व सभी कार्बनिक यौगिक में मिलता है? तो सभी कार्बनिक यौगिक में मिलने वाला तत्व है आपका option number A carbon. Option number A carbon सभी कार्बनिक यौगिकों में आपको मिलेगा ही मिलेगा। भारत के संविधान के अनुच्छेद में अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के लिए लोकसभा में सीटों के आरक्षण की अवधारणा को रेखांकित किया गया है किस अनुच्छेद में? तो राइट आंसर हो जाएगा इसको अनुच्छेद 330 में उल्लेखित या रेखांकित किया गया ऑप्शन नंबर ए, अनुच्छेद 330 राइट आंसर है। भारतीय संविधान के अनुसार देश का प्रथम नागरिक कौन होता है? तो भारतीय संविधान के अनुसार देश का जो सबसे पहला नागरिक होता है वो होता है भारत का राष्ट्रपति। ऑप्शन नंबर ए, भारत का राष्ट्रपति प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर है। स्थैतिक चुंबकीय क्षेत्र की उपस्थिति में वर्ण वर्णक्रमीय रेखा के कई घटकों में विभाजन के प्रभाव को क्या कहा जाता है? तो इसको कहा जाता है आपका जीमान प्रभाव, Zeeman effect. Option number A, Zeeman effect प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर है। निम्नलिखित में से किनके सिक्के संगीत के प्रति उनका प्रेम दर्शाते हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा संगीत के प्रति गुप्तों के सिक्के उनका प्रेम दर्शाते हैं। ऑप्शन नंबर सी, गुप्तों के सिक्के राइट आंसर है। किसी वस्तु के ताप में वृद्धि का अर्थ है कि वस्तु की क्या बढ़ जाएगी? तो ताप टेम्परेचर में आप यदि वृद्धि करेंगे तो उसकी ऊष्मीय ऊर्जा बढ़ गई है, हम ऐसा बोल सकते हैं। ऑप्शन नंबर डी की वस्तु की ऊष्मीय ऊर्जा बढ़ गई है। सामान्यतः निम्न में से किसे भविष्य का ईंधन कहा जाता है? तो भविष्य का ईंधन कहा जाता है आपका हाइड्रोजन को। ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए, हाइड्रोजन को भविष्य का ईंधन कहा जाता है। सर्वप्रथम आधुनिक कंप्यूटर की खोज कब हुई? तो सबसे पहले आधुनिक कंप्यूटर की खोज हुई थी आपकी 1946 ईस्वी में। ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए, 1946 ईस्वी प्रश्न के लिए राइट आंसर है। वनस्पति शास्त्र का जनक कौन है? तो वनस्पति शास्त्र का जनक है आपके थियोफ्रेट्स। ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए, थियोफ्रेट्स ये वनस्पति शास्त्र के जनक हैं। महमूद गजनवी ने भारत पर आक्रमण के समय भारत आए विद्वान अल बरूनी ने किस महत्वपूर्ण ग्रंथ की रचना की? तो अल बरूनी भारत आए थे और उन्होंने किताब उल हिंद की रचना की। ऑप्शन नंबर बी, किताब उल हिंद प्रश्न के लिए राइट आंसर है। कृति में सबसे अधिक मात्रा में पाए जाने वाला कार्बनिक यौगिक कौन सा है? तो राइट आंसर प्रकृति होना चाहिए, प छूट गया। प्रकृति में सबसे अधिक मात्रा में पाए जाने वाला कार्बनिक यौगिक कौन सा है? तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका सेलुलोज। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी, सेलुलोज प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में उल्लिखित है कि भारत एक, भारत का एक उपराष्ट्रपति भी होगा? तो भारत का एक उपराष्ट्रपति भी होगा, ये जो जिक्र किया गया है ये किया गया है अनुच्छेद तिरसठ में, 63। ऑप्शन नंबर यहां पर भी अनुच्छेद तिरसठ प्रश्न के लिए राइट आंसर है। भारत का राष्ट्रपति के बारे में कौन सा कथन सही है? तो भारत के राष्ट्रपति के बारे में भारत का राष्ट्रपति राज्य का प्रधान होता है। ऑप्शन नंबर ए, राज्य का प्रधान होता है प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। एक तरंग के लिए आवर्तकाल द्वारा विभाजित तरंग डैश के बराबर होती है। तो राइट आंसर हो जाएगा आपका तरंग वेग। ऑप्शन नंबर सी, तरंग वेग प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, महरौली में रंग जंग रहित लोह स्तंभ किसने स्थापित किया था? तो जंग रहित लोह स्तंभ ये गुप्तों ने स्थापित किया था। ऑप्शन नंबर यहां पर ए, गुप्त वंश प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं।
वस्तु का ताप सूचित करता है कि संपर्क करने पर ऊष्मा क्या? तो वस्तु का जो ताप है वो सूचित करता है कि संपर्क करने पर जो ऊष्मा है अपेक्षाकृत कम ताप की वस्तु में उस वस्तु से प्रवाहित होगी। तापमान क्या होता है? जैसे कि आप चाय के लिए अपना जो चढ़ाते हैं बर्तन, तो गैस तो नीचे जलती है नीचे, लेकिन धीरे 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 ऊपर भी गर्म हो जाता है। आप ऊपर छूते हैं तो आपको वहां पर भी गर्म लगता है। मतलब जो ताप है वो अपेक्षाकृत कम ताप की वस्तु में उस वस्तु से प्रवाहित होता है। कौन सा तत्व ब्रह्मांड में सर्वाधिक मात्रा में उपलब्ध है? तो सबसे ज्यादा मात्रा में आपका हाइड्रोजन उपलब्ध है। ऑप्शन नंबर यहां पर भी हाइड्रोजन सबसे अधिक मात्रा में उपलब्ध है। अंकीय कंप्यूटर के ब्लूप्रिंट के विकास में सर्वाधिक योगदान किसका रहा है? तो सबसे पहले रहा है आपका चार्ल्स बेबेज का सर्वाधिक योगदान। Option number B Charles Babbage right answer है। जंतु विज्ञान के जनक कहलाते हैं, तो जंतु विज्ञान के जनक कहलाते हैं आपके अरस्तु। ऑप्शन नंबर सी अरस्तु को जंतु विज्ञान का जनक कहा जाता है। महमूद गजनवी के भारत पर आक्रमण का उद्देश्य क्या था? तो भारत पर आक्रमण का उद्देश्य था मध्य एशिया में एक बड़े साम्राज्य की स्थापना के लिए धन प्राप्त करना। ऑप्शन नंबर यहां पर डी राइट आंसर हो जाएगा। कार्बनिक यौगिकों में कार्बन परमाणु की चारों संयोजकताएं एक समचतुष्फलक के चारों किनारों की ओर दिष्ट होती हैं तथा कार्बन केंद्र में होता है। यह विचार सबसे पहले किसने दिया था कि कार्बन जो परमाणु, कार्बन का परमाणु है, परमाणु यौगिक में बीच में कार्बन होता है और चारों किनारों पर आपका समचतुष्फलक होते हैं। तो ये जो सिद्धांत दिया गया था सबसे पहले दिया था ये लिबेल और वांट हॉफ ने। ऑप्शन नंबर यहां पर डी लिबेल और वांट हॉफ प्रश्न के लिए राइट आंसर है। निम्न में से किस अधिनियम ने विधायिका में संघीय सुविधाओं एवं प्रांतीय स्वायत्तता की शुरुआत की और केंद्र तथा प्रांतों के बीच विधायी शक्तियों के वितरण का भी प्रावधान किया? तो राइट आंसर हो जाएगा यह प्रावधान किया गया था ऑप्शन नंबर सी भारत सरकार अधिनियम 1935 के द्वारा। ऑप्शन नंबर सी भारत सरकार अधिनियम 1935 राइट आंसर है। संघ की कार्यपालिका शक्ति किसमें निहित है? तो संघ की कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित है। ऑप्शन नंबर बी राष्ट्रपति में संघ की कार्यपालिका शक्ति निहित है। निम्न में से किसकी विमा रैखिक संवेग की विमा के समान होती है? तो राइट आंसर हो जाएगा आवेग की विमा रैखिक संवेग की विमा के समान होती है। ऑप्शन नंबर सी आवेग की विमा राइट आंसर है। गुप्त वंश ने किस अवधि में शासन किया था? तो गुप्त वंश का जो अवधि थी 319 ईस्वी से 519 ईस्वी तक शासन किया था। ऑप्शन नंबर ए यहां पर राइट आंसर है। किस वस्तु का ताप, किसी वस्तु का ताप किसका सूचक है? तो किसी भी वस्तु का जो ताप होता है उसके अणुओं के औसत गतिज ऊर्जा का सूचक है। ऑप्शन नंबर डी उनके अणुओं के औसत गतिज ऊर्जा का सूचक है। अगला क्वेश्चन देखिए, इसमें आपसे पूछा गया है किसी, किस तत्व को रसायन रसायन विज्ञान में आवारा तत्व की संज्ञा दी गई है? तो आवारा तत्व बोला गया है हाइड्रोजन को। ऑप्शन नंबर डी, हाइड्रोजन को आवारा तत्व की संज्ञा दी गई है रसायन विज्ञान में। अगला क्वेश्चन देखिए, कंप्यूटर के विकास में सर्वाधिक योगदान किसका है? तो कंप्यूटर के विकास में सर्वाधिक जो योगदान है ये वॉन न्यूमान का है। विकास की बात हो रही, खोज की नहीं। जब हो चुका था, खोज हो चुकी थी चार्ल्स बेबेज के द्वारा, उसके बाद इसके विकास में वॉन न्यूमान का सबसे ज्यादा योगदान है। जीव विज्ञान के जनक के नाम से किसको जाना जाता है? तो जीव विज्ञान के जनक के नाम से अरस्तु को जाना जाता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए, अरस्तु प्रश्न के लिए राइट आंसर है। महमूद गजनवी के सभी आक्रमणों जो कि 1000 से 1026 ईस्वी के बीच में हुए थे, सर्वाधिक महत्वपूर्ण आक्रमण कौन सा था? तो सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण आक्रमण था सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण। ऑप्शन नंबर सी, सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण प्रश्न के लिए सही आंसर हो जाएगा। 1025 से 26 के बीच में किया था। प्रयोगशाला में संश्लेषित किया गया पहला कार्बनिक यौगिक क्या था? सबसे पहले यूरिया को संश्लेषित किया गया था। ऑप्शन नंबर सी, यूरिया को सबसे पहले प्रयोगशाला में संश्लेषित किया गया था, कार्बनिक यौगिक था जो कि। भारतीय योजना आयोग की स्थापना निम्न में से किस वर्ष हुई थी? तो भारतीय योजना आयोग की जो स्थापना हुई थी 1950 ईस्वी में हुई थी। ऑप्शन नंबर बी, 1950 ईस्वी में भारतीय योजना आयोग की स्थापना की गई थी। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत में कार्यपालिका का अध्यक्ष कौन होता है? तो भारत में कार्यपालिका का अध्यक्ष राष्ट्रपति होता है। ऑप्शन नंबर ए, राष्ट्रपति भारत में कार्यपालिका का अध्यक्ष होता है। निम्न में से कौन सी ऐसी प्रक्रिया है जिसमें गर्म कम सघन पदार्थ ऊपर की ओर उठते हैं और उन्हें ठंडे अधिक सघन पदार्थों द्वारा प्रतिस्थापित कर दिया जाता है? तो ऐसा होता है आपका कन्वेंशन में या संवहन में। ऑप्शन नंबर ए, संवहन प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, गुप्त किसके सामंत थे? तो गुप्त कुषाणों के सामंत थे। ऑप्शन नंबर यहां पर भी कुषाणों के सामंत प्रश्न के लिए राइट आंसर है। वस्तु को गर्म करने पर उसके अणुओं पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो अणुओं में उनकी चाल बढ़ जाएगी जैसे वस्तु को गर्म करेंगे। ऑप्शन नंबर ए, अणुओं की चाल बढ़ जाएगी। हाइड्रोजन की खोज किसके द्वारा की गई? तो हाइड्रोजन के खोज करता थे आपके कैवेंडिश। ऑप्शन नंबर यहां पर भी कैवेंडिश प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसे कंप्यूटर का पितामह कहा जाता है? तो कंप्यूटर का पितामह कहा जाता है चार्ल्स बेबेज को। ऑप्शन नंबर यहां पर भी चार्ल्स बेबेज प्रश्न के लिए राइट आंसर है। जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया? तो जीव विज्ञान शब्द का सबसे पहले प्रयोग किया था लेमार्क तथा ट्रेविरेनस ने। ऑप्शन नंबर यहां पर डी राइट आंसर है। गजनी का वह प्रथम शासक कौन था जो खलीफाओं से सुल्तान की उपाधि धारण कर, धारण ग्रहण कर सुल्तान कहलाने वाला पहला शासक बन गया था? तो राइट आंसर हो जाएगा Mahmud Ghaznavi. Option number B, Mahmud Ghaznavi, option number B right answer हो जाएगा। सुल्तान की उपाधि धारण कर ली थी इसने और पहला शासक बन गया था जिसको सुल्तान कहने कह, जो है कहा जाने लगा। जीवन शक्ति के सिद्धांत का प्रतिपादन किस रसायनज्ञ ने किया था? तो जीवन शक्ति का जो प्रतिपादन किया था ये बर्जीलियस ने किया था। ऑप्शन नंबर यहां पर ए, बर्जीलियस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर है।
अगला क्वेश्चन देखिए, भारत के राष्ट्रपति की तुलना निम्नलिखित में से किस से करना सर्वाधिक उचित है? तो भारत के राष्ट्रपति की तुलना ब्रिटेन के सम्राट से की जाती है। ऑप्शन नंबर सी ब्रिटेन के सम्राट से की जाती है। इलेक्ट्रॉन वोल्ट डैश की एक इकाई है, तो इलेक्ट्रॉन वोल्ट ये ऊर्जा की एक इकाई है। ऑप्शन नंबर यहां पर डी ऊर्जा प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। निम्न में से किसने उन्नीस सौ नाइनटीन सेवेंटी नाइन, उन्नीस सौ उन्यासी में भारत के प्रधानमंत्री मोरारजी देसाई की जगह ली? तो उन्नीस सौ उन्यासी में भारत के प्रधानमंत्री मोरारजी देसाई की जगह ली थी चरण सिंह जी ने। Option number C Charan Singh ji प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। और ये आज का आखिरी क्वेश्चन, गुप्त साम्राज्य का संस्थापक किसे माना जाता है? तो गुप्त साम्राज्य का संस्थापक माना जाता है श्री गुप्त को। ऑप्शन नंबर यहां पर डी श्री गुप्त प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। और आपके लिए सरप्राइज क्वेश्चन मैं आपसे पूछ लेता हूं, आपको कमेंट करके बताना है कि विक्रमादित्य की उपाधि किस गुप्त शासक को दी गई थी? विक्रमादित्य की उपाधि किस गुप्त शासक को दी गई थी? इस प्रश्न का आंसर आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। दोस्तों जिसको भी पीडीएफ चाहिए, आप में से यदि क्वेश्चन पसंद आ रहे हैं, पीडीएफ मिलेगी आपको। आप व्हाट्सएप पे हमें व्हाट्सएप पे जो है हेलो हाई लिख के भेज दीजिए इस नंबर पर। ये नंबर दिया है आपको बासठ पैंसठ चौंसठ तिहत्तर तेरह। निन्यानवे रुपए की पीडीएफ है। आप यदि आज बुक लेने जाते हैं तो दस हज़ार एमसीक्यू जीके की बुक आपको दस हज़ार की कितने में मिलेगी? तीन सौ से चार सौ के बीच में मिलेगी, जिसमें दस हज़ार जीके, वो भी एमसीक्यू दिए, थ्योरी की बात नहीं कर रहा हूँ, एमसीक्यू की। तो जिसको भी चाहिए हो, स्टार्टिंग के एक हज़ार बच्चों को केवल 99 में मिलेगी। तो यदि आप चाहते हैं या आपका कोई और दोस्त वगैरह चाहता है तो इसका स्क्रीनशॉट लेकर उनको भेजें और हमें मैसेज करें। आप उसके बाद फ़ोन पे गूगल पे करिए, उसके बाद आपको व्हाट्सएप पे ही पीडीएफ मिल जाएगी। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो, बहुत बहुत धन्यवाद।